Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है which is kaleidoscope, उसकी poem number 4 which is Kubla Khan और a vision in a dream a fragment. तो सब कुछ स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बेसिकली टाइटल एक्सप्लेन कर देती हूँ, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। kubla khan आखिर कौन थे? तो kubla khan एक मंगोलियन रूलर थे, चंगेज़ खान के ग्रैंडसन थे ये, यानी कि पोते थे। Okay, a vision in a dream a fragment. Fragment का मतलब होता है बिट्स एंड पीसेस में, थोड़े थोड़े टुकड़ों में। तो जो हमारे पोएट हैं एस टी कॉलरिज, उनका ये कहना था कि वो एक दिन पहले, मतलब इस पोएम को लिखने के एक दिन पहले उनको बहुत हेडेक हो रहा था, बहुत सर दर्द हो रहा था। तो उन्होंने क्या किया, तो पोएट ने ओपियम नाम का थोड़ा सा ड्रग, थोड़ी सी दवाई पी ली जिससे उनको थोड़ी देर नींद आ जाए। जब उन्हें नींद आई तो उनको किसके बारे में ड्रीम आया, किसका विजन देखा उन्होंने, किसका सपना आया उनको, kubla khan के बारे में आया। कहा जाता है कि जब ड्रग पीने से पहले, यानी दवाई पीने से पहले, वो kubla khan के बारे में कुछ रीड कर रहे थे, जिस वजह से उनको सपना भी आया। लेकिन जब वो सपना देख रहे थे तो सडनली उनको किसी ने, कोई विजिटर आया, उन्होंने उनको इंटरप्ट किया, डिस्टर्ब कर दिया और उनकी नींद टूट गई। जिसकी वजह से क्या हुआ, उनको जितना याद रहा, जितना जितना उनको kubla khan के बारे में उन्होंने इमेजिन किया, सपना देखा, ड्रीम देखा, उतना उन्होंने इस पोएम में लिख दिया है। बहुत याद करके जितनी कोशिश हो सके उनसे उन्होंने लिख दिया है। उसके आगे का उनको उनको याद नहीं था क्योंकि किसी विजिटर ने आके उनको डिस्टर्ब कर दिया था। तो जितना याद था उतना ये पोएम आज हम पढ़ रहे हैं। सो, सबसे पहले ऑथर जो आप हमारे पोएट हैं एस टी कॉलरिज, उनके बारे में पढ़ते हैं। जो एस टी कॉलरिज थे वो इमेजिनेटिव थे एज अ चाइल्ड, यानी बचपन से ही काफ़ी काल्पनिक रहे वो, उनको कल्पनाएं काफ़ी अच्छी आती थी। उन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई करी हुई है। 1797 में विलियम वर्ड्सवर्थ नाम के फेमस पोएट से वो मिले और दोनों ही रोमांटिक पोएट्स की फर्स्ट जनरेशन है, यानी जनरेशन होती थी जो रोमांटिक पोएम्स लिखते थे। तो जो पहली जनरेशन थी रोमांटिक पोएम्स की, उसमें S T Coleridge and William Wordsworth का हमेशा से नाम आया थे। ठीक है, Coleridge was responsible for presenting supernatural as real and Wordsworth would try to make ordinary reality as remarkable and strange. तो जो एस टी कॉलरिज थे वो हमेशा से जाने जाते थे कि वो कोई भी सुपर नेचुरल चीज़ को रियल पोर्ट्रे कर सकते हैं अपनी कविताओं द्वारा, और जो विलियम वर्ड्सवर्थ थे वो कोई भी ऑर्डिनरी चीज़ को रियलिटी में कन्वर्ट कर सकते थे अपनी कविताओं द्वारा, और वो जो भी वो कन्वर्ट करेंगे बहुत ही रिमार्केबल, स्ट्रेंज और बहुत ही बढ़िया तरीके से अपने काम को प्रेजेंट करेंगे। फिर जो Byron, Shelley and John Keats नाम के जो पोएट्स हैं वो नेक्स्ट जनरेशन थी रोमांटिक पोएट्स की। तो पहली जनरेशन थी S T Coleridge and William Wordsworth, और बाद में ये second generation of romantic poets I.
अब जो ये पोएम का जेनेसिस है, जेनेसिस मतलब बिगनिंग, यानी जब ये पोएम पोएट ने लिखना चालू करी, बिगिन करी, it was a vision seen by Coleridge in a trance like state of mind. He tried to capture its essence but an interruption caused an irreparable break in its poetic poetic flow. तो इन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से आ, मतलब वो वो सो रहे थे, उन्होंने इमेजिन किया, उन्होंने kubla khan के बारे में काफ़ी कुछ इमेजिन किया, लेकिन समहाउ कुछ इंटरप्शन हुआ, यानी किसी ने उनको आकर डिस्टर्ब कर दिया, जिससे उनका पोएटिक फ्लो टूट गया और जितना उनको याद रहा उतना उन्होंने इस पोएम में लिखा है। अदर देन दिस, इनका बर्थ ईयर 1772 में हुआ था और डेथ ईयर 1834 में हुई थी। ठीक है, so this was all about our poet and now let's begin with the explanation of the poem. 54 lines की पोएम है, लेकिन बहुत बहुत ईजी है, आप लेंथ को देख के मत घबराइए पोएम की, क्योंकि बहुत ईजी पोएम है। So let's begin. In Xanadu did Kubla Khan a stately pleasure dome decree. First two lines का मीनिंग समझते हैं। डिक्री का मीनिंग क्या होता है? एन ऑफिशियल ऑर्डर, जब किसी को कोई ऑर्डर या कमांड दिया जाए। तो जनाडू नाम की एक प्लेस है और kubla khan जो कि एक मंगोलियन रूलर हैं, रूलर थे, इन्होंने अपनी प्रजा को एक डिक्री दिया, यानी एक कमांड दिया, एक ऑर्डर दिया कि यहाँ पर मुझे अपना डोम बनवाना है। डोम बोले तो मुझे अपनी गुंबद बनवाना है, अपना महल मुझे इस जनाडू नाम की जगह पर ही बनाना है। और ये जो मैं डोम यानी ये जो मैं अपने लिए महल बनवा रहा हूँ, ये किस लिए बनवा रहा हूँ? फॉर प्लेजर, यानी सिर्फ अपना आराम फरमाने के लिए, अपना प्लेजर टाइम स्पेंड करने के लिए। Where Alph the sacred river ran, और ये वो जगह है जनाडू जहाँ पर एल्फ नाम की सेक्रेड रिवर बहती थी, यानी कि ये धार्मिक नदी, होली रिवर वहाँ पर बहती थी एल्फ नाम की। तो सोचिए वहाँ का नज़ारा कितना अच्छा रहा होगा। Through caverns measureless to man down to a sunless sea. Caverns का मीनिंग क्या होता है? वेरी डीप केव्स, बहुत गहरी गुफाओं को हम कैवर्न्स कहते हैं। तो बताया जा रहा है कि जो एल्फ नाम की होली रिवर है, सेक्रेड रिवर है, ये कहाँ से बहती चली आ रही है? ये कैवर्न्स है, यानी पहाड़ों के बीच में से, जो हिल्स के बीच में से जो बड़ी बड़ी गुफाएं हैं जो कि बहुत गहरी हैं, जहाँ तक इंसान भी कभी नहीं पहुँच सकता, आदमी मेजर नहीं कर सकता, इतनी डीप गुफाएं हैं वो। वहाँ से ये बहती हुई आ रही है और बहते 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 कहाँ पहुँच रही है? Down to a sunless sea, यानी बहते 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 ये एक सी, एक समुद्र में जाके मिल जा रही है। और ये समुद्र कहाँ पर है? सनलेस जगह पर, यानी जहाँ पर बहुत अंधेरा है, जहाँ पर बिल्कुल रोशनी नहीं है, सूरज की कोई लाइट नहीं आ रही है। तो ये रिवर बहकर सी के साथ मिल जा रही है, जुड़ जा रही है।
So twice 5 miles of fertile ground with walls and towers were girdled round. अब ट्वाइस 5 माइल्स कितना होता है? 5 मील का ट्वाइस, यानी 5 मील को 2 गुना कर दो तो कितना बन जाएगा वो? 10 माइल्स बन जाएगा। ओके, तो twice of 5 miles is 10 miles, क्योंकि 5 टू ज़ा 10 होता है। गर्डल्ड का मतलब क्या होता है? To make a border encircle somebody, यानी जब आप एक बॉर्डर बना दो या किसी चीज़ को घेरा बना दो, उसके आसपास ऐसे घेरा टाइप का बना दो। तो यहाँ बोला जा रहा है कि फाइनली फिर एक जैसे ही आदेश मिला kubla khan का कि मुझे यहाँ पर, अ, कि मुझे यहाँ पर एक डोम बनवाना है, यानी कि एक महल बनवाना है, तो फाइनली एक फर्टाइल ग्राउंड यानी एक बढ़िया उपजाऊ ज़मीन जहाँ पर बहुत अच्छी क्वालिटी की सॉइल थी, तो 10 माइल की, 10 माइल्स के एक फर्टाइल ग्राउंड को ढूंढा गया और kubla khan ने बोला यहीं पर मैं अपना डोम बनवाऊंगा। और उस जगह को तुरंत बड़ी-बड़ी दीवारों से और टावर से क्या कर दिया, ऐसे राउंड यानी घेरा बना दिया कि ये जगह के बीच में अब यहाँ पर डोम बनेगा। And there were gardens bright with sinuous rills, और उस जग-, वो जगह कैसी थी जहाँ पर ये डोम बनने वाला है, वहाँ पे बहुत बढ़िया गार्डन्स थे जो कि बहुत ब्राइट थे, यानी वहाँ पे बहुत ब्राइट सनलाइट आ रही थी। विथ साइनस रिल्स, साइनस का मतलब turning and twisting having many curves, कोई ऐसी चीज़ जो बहुत कर्व कर्व यानी गोल घूम फिर के जा रही है। और रिल्स का मतलब होता है स्मॉल स्ट्रीम्स यानी छोटी-छोटी नदियाँ, नदी से भी जो छोटी साइज़ की होती है वो स्ट्रीम्स होती हैं। तो वो ऐसी जगह थी जहाँ पे बहुत गार्डन्स थे, बहुत ब्राइट गार्डन्स थे वहाँ पर, और वहाँ पर छोटी-छोटी स्ट्रीम्स यानी नदियाँ थी जो ऊपर हिल से ट्विस्ट एंड टर्न करके गोल गोल घूम के बह रही थी। तो सोचिए कितना ब्यूटीफुल नज़ारा वो रहा होगा। वो ऐसी जगह थी जहाँ पर जो पेड़ थे, where blossomed many an incense bearing tree, यानी वहाँ पर ऐसे ट्री, ऐसे पेड़ रहे होंगे उस जगह पर जहाँ पर बहुत खुशबूदार फूल उग रहे होंगे। And here were forest ancient as the hills enfolding sunny spots of greenery. और वो जो जगह थी वहाँ पर ऐसे फॉरेस्ट थे, वहाँ पर ऐसे जंगल थे जो हिल्स यानी कि माउंटेन्स जितने एंशिएंट थे, यानी कि पुराने थे। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये होता है कि एक पहाड़ को बनने में सदियों सालों करोड़ों साल लग जाते हैं एक पहाड़ को बनने में, यानी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम लगता है। तो बताया जा रहा है कि जितने पहाड़ पुराने होते हैं एग्जैक्टली उतने पुराने और घने वहाँ पर जंगल थे। और उस पूरे डोम के आसपास का जो इलाका था वो बहुत ही सनी था, यानी सूरज की अच्छी ब्राइट रोशनी वहाँ पर पहुँच रही थी और बहुत ज़्यादा ग्रीनरी थी, यानी पेड़ पौधे पूर-, से पूरा घिरा हुआ था डोम। तो इस तरीके की बहुत ब्यूटीफुल प्लेस थी जहाँ पर डोम बन रहा था कुबला का। But oh that deep romantic chasm which slanted down the green hill athwart a cedarn cover. अब वर्ड्स ध्यान से समझिए। कैज़म, कैज़म का मतलब क्या है? यानी कि जो हिल में से जो रिवर बह रही है उसके, मानो जी ये हिल है, इस हिल के बीच में से जो बड़ी एल्फ नाम की रिवर बह रही है, इसमें से जो छोटी-छोटी नदियाँ अलग-अलग से निकल रही हैं, यानी ये जो छोटी-छोटी स्ट्रीम्स हैं, इसको हम बोल रहे हैं कैज़म, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत दिख रही हैं।
एथवॉट का मतलब क्या होता है? फ्रॉम साइड टू साइड, यानी इस मेन एल्फ रिवर के साइड में से जो साइड टू साइड, एथवार्ड मतलब साइड टू साइड जो रिवर बह रही है, छोटी छोटी स्ट्रीम्स बह रही है सॉरी, उनको बोला गया है एथवर्ड। सेडान क्या है? सेडान एक तरीके का ट्री है, इस तरीके से वो दिखता है। तो बोला जा रहा है कि जो हिल में से रिवर, जो स्ट्रीम्स बह रही हैं, वो स्लांटेड है, यानी ऐसे डाउनफॉल स्लांटिंग डायरेक्शन में नीचे की तरफ आ रही हैं और फिर आते आते बहते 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 वो कहाँ जा रही हैं? सेडान नाम के इन पेड़ों का बहुत झुंड है, बहुत घना जंगल है, उसके बीच में जा रही हैं और फिर उसके बीच में से बह रही हैं। और ये जो पूरा नज़ारा है, जो ये पूरा, पूरा व्यू है, ये बहुत रोमांटिक दिख रहा है, यानी बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है। अ सैवेज प्लेस, और ये प्लेस कैसी है? बहुत ही वाइल्ड एंड बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है। एज होली एंड इंचैंटेड, और ये जगह बहुत होली यानी धार्मिक जगह दिख रही है, क्योंकि यहाँ पर इतनी अच्छी ठंडी हवा है, इतनी पॉजिटिविटी है कि बहुत ही धार्मिक जगह वो दिख रही है। और ऐसा लग रहा हो जैसे कोई इंचैंटेड प्लेस है, यानी जैसे कोई मैजिकल जादुई जगह है, इतनी खूबसूरत थी। As ever beneath a waning moon was haunted by woman wailing for her demon lover. Waning का मतलब क्या होता है? To appear slightly smaller each day after being full and round. जब फुल मून डे होता है, जब मून बिल्कुल अपने फुल साइज में होता है और बड़ा बड़ा सा राउंड ऐसा बन जाता है, तो फिर क्या होता है? फिर धीरे धीरे मून हर दिन छोटा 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 स्मॉल साइज का होता जाता है, तो उसको हम वार्निंग मून कहते हैं। और वेलिंग का मतलब क्या होता है? क्राइंग, यानी कि रोना। तो वो जो पूरा एनवायरनमेंट है, जो वो पूरा नज़ारा है, जो पूरा सीन दिख रहा है जहाँ पर बन रहा है उसका पूरा डोम kubla khan का, वो ऐसा लग रहा है, ऐसा मानो लग रहा है कि इतना खूबसूरत है कि मानो मैजिकल लग रही हो वो जगह। और साथ ही ऐसा लग रहा है, ऐसा फील हो रहा है कि वहाँ पर कोई औरत हो मानो जैसे वो रो रही है, वेनिंग मून यानी चांद के नीचे वो औरत रो रही है, और किसके लिए रो रही है? अपने डीमन लवर के लिए, यानी कि अपने प्रेम प्रेमी के लिए रो रही हो। और वो जगह उसके रोने की वजह से बहुत हॉन्टेड यानी बहुत डरावनी भी लग रही है। तो ऐसी जगह जहाँ बहुत मैजिकल है, जहाँ पॉजिटिविटी भी है, मैजिकल भी है, वो थोड़ी सी हॉन्टेड भी लग रही है, ब्यूटीफुल भी लग रही है, तो बहुत ही चमत्कारी मिरेक्युलस प्लेस वो लग रही है। And from his chasm with ceaseless turmoil seething, as if this earth is fast thick pants were breathing. Ceaseless का मतलब क्या होता है? Continue for a long time without stopping. कोई चीज़ कंटिन्यूसली बह रही है, चल रही है बिना रुके। टर्मोइल का मतलब क्या होता है? A state of great noise. जब बहुत तेज़ आवाज़ आती है तब हम कहते हैं टर्मोइल।
तो बोला जा रहा है एंड फ्रॉम this कैज़म, यानी जो एल्फ नाम की रिवर बह रही है और उसमें से जो छोटी छोटी स्ट्रीम्स निकल रही हैं जो कि बहुत खूबसूरत दिख रही हैं, वो क्या हो रहा है, वो हिल से जब बहती हुई नीचे आ रही है तो वो गोल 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 ट्विस्ट एंड टर्न्स लेती हुई आ रही है, आ रही है, आ रही है और आते आते कहाँ मिल जा रही है, ओशन में या सी में, सॉरी मिल जा रही है समुद्र में। और कैसे मिल रही है, बहुत ग्रेट नॉइज़ के साथ, यानी जब वो मिल रही है पानी में जाके तो वो जो पानी की आवाज़ है वो बहुत तेज़ आवाज़ है और ऐसी आवाज़ है जैसे ऐसा लग रहा है कि जो अर्थ है, जो धरती है, उस, उसमें जिस तरीके के जो ये पानी के आने के जो मूवमेंट्स हैं, जो वाइब्रेशंस हैं, ऐसा लग रहा है अर्थ बहुत तेज़ तेज़ ब्रीथ कर रही है और हाँफ रही है, पैंट्स यानी हाँफ रही है। A mighty fountain momently was forged, और उसी वक्त सडनली अचानक से क्या होता है, ज़मीन से एक फाउंटेन यानी गीज़र निकलता है। अब गीज़र वो नहीं जो पानी गर्म करता है हमारे घर में, जैसे स्ट्रीम्स छोटी रिवर्स होती है वैसे एक छोटा सा धरती से निकले हुए फाउंटेन को हम गीज़र कहते हैं। ओके, तो उसी वक्त क्या होता है, एक, एक माइटी फाउंटेन यानी गीज़र, एक फाउंटेन जो है वो धरती से निकलता है और वो जब निकलता है धरती से तो वो उतना पोर्शन ऑफ अर्थ को या ज़मीन को डिस्ट्रॉय कर देता है, तोड़ देता है। ओके, और फिर उसमें से फाउंटेन निकलता है। Amid whose swift half intermittent burst huge fragments vaulted like rebounding hail. और जब वो फाउंटेन निकलता है धरती में से तो क्या होता है, जो अंदर धरती में पत्थर होते हैं, रॉक्स होते हैं, वो टूट के बाहर निकलते हैं और इस तरीके से ऐसे उड़ते हैं हवा में, और ऐसे उड़ते हैं जैसे कि वो हेल लग रहे थे, यानी जैसे आसमान से ओले गिरते हैं तो ओले गिरते हैं ज़मीन पर टूट के बिखर जाते हैं, वैसे ज़मीन से टूट के इस तरीके से फाउंटेन में से वो पत्थर निकले और टूट के ओलों की तरह आसमान में उड़े, हवा में इस तरीके से ऐसे उड़े। तो ऐसा प्रतीत हो रहा था देखकर वहाँ पे। और chaffy grain beneath the thresher's flail. Flail का मतलब क्या होता है, अ मूवमेंट विदाउट कंट्रोल, एक ऐसा मूवमेंट जिसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। तो बोला जा रहा है या तो वो ऐसे लग रहे थे जैसे कि टूट के गिरे हेल की तरह ऊपर, या तो ऐसा लग रहा था वो पत्थर जैसे कि अभी-अभी अनाज के जो दाने हैं उनको हार्वेस्ट किया गया है थ्रेशर वाले स्टाइल से, यानी जब आप ज़मीन पे पटक पटक के जब अनाज को निकालते हो उसके स्टेम्स में से, उसकी लीव्स में से, स्टेम्स में से, तो वो थ्रेशिंग होती है। तो बोला जा रहा है ऐसा लग रहा था कि उसमें से अनाज के दाने निकल रहे हैं और उछल के ऊपर गिर रहे हैं, और ये बहुत अनकंट्रोलेबल मूवमेंट था, एकदम से निकला वो। And mid these dancing rocks at once and ever it flung up momently the sacred river. और सिर्फ यानी कि ये जो ज़मीन में से जो आपका फाउंटेन निकला ये किस नदी से जुड़ा हुआ था, ये एल्फ नाम की नदी से जुड़ा हुआ था। तो सिर्फ जब ये फाउंटेन निकला, यानी जब एल्फ नाम की नदी इस तरीके से फाउंटेन फॉर्म में बाहर निकली निकली तो सिर्फ पत्थर ही नहीं निकले, यानी रॉक्स ही नहीं निकले उसमें से, बल्कि उसमें से जो पानी, जो सेक्रेड रिवर, जो एल्फ नाम की जो आपकी सेक्रेड रिवर थी, उस पानी की बूंदें भी साथ में निकली पत्थर के। तो बेसिकली जो पत्थर थे वो छोटे बड़े दोनों साइजेस के रॉक्स में टूट के बाहर निकले, और साथ ही साथ क्या निकल रहा था, साथ ही साथ जो फाउंटेन में एल्फ नाम की सेक्रेड रिवर थी उस रिवर की जो पानी की बूंदें थी वो भी उछल के ऐसे बाहर हवा में उछल रही थी। Five miles meandering with a mazy motion through wood and dale the sacred river ran. तो अब जो ये सेक्रेड रिवर थी, यानी कि जो ये अल्फा रिवर थी, ये कहाँ तक जाती जा रही थी? इससे पहले हम डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग्स देख लेते हैं। मियांडरिंग का मतलब क्या होता है? To have lots of curves. जब बहुत सारे curves, twist, twist and turns होते हैं उसे मियांडरिंग कहते हैं। मेजी मतलब कंफ्यूजिंग टर्न्स एंड मूवमेंट, जब बहुत टर्न्स, कर्व्स बहुत कंफ्यूज करने वाले होते हैं, दैट इज मेजी। डेल का मतलब क्या होता है? कोई वैली या फिर कोई फील्ड। ओके, तो बोला जा रहा है कि ये जो रिवर थी, सेक्रेड रिवर थी जिसका नाम था एल्फ, ये पाँच माइल्स यानी पाँच मील तक ट्विस्ट एंड टर्न होके कंफ्यूज होते हुए इधर से उधर से बहुत सारे वुड, वुड यानी बहुत सारे जंगल यानी बहुत सारे फॉरेस्ट को क्रॉस करती हुई, बहुत सारी वैलीज, बहुत सारे फील्ड्स को क्रॉस करती हुई ये रिवर बहती जा रही थी पाँच मील तक। Then reach the caverns measure to man, measureless to man. और फिर फाइनली किसको क्रॉस करती हुई गई? उन कैवर्न्स यानी उन गुफाओं को क्रॉस करती हुई गई जो इतनी गहरी थी, इतनी डीप थी कि आदमी उसको मेजर नहीं कर सकता यानी नाप नहीं सकता। And sank in tumult to a lifeless ocean. Tumult का मतलब क्या होता है? अ लाउड नॉइज यानी बहुत तेज़ आवाज़। और फिर बहते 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 ये एल्फ नाम की रिवर कहाँ चली गई, कहाँ मिल गई जाके? एक ओशन में जाकर मिल गई। और ये जब ओशन में जाकर मिली तो बहुत ट्यूमुल्ट हुआ यानी बहुत तेज़ नॉइज़, बहुत तेज़ आवाज़ आई। क्यों? क्योंकि जो ये ओशन था ये उस वक्त लाइफलेस था, यानी कि उसमें कोई वेव्स नहीं थी, पानी बिल्कुल स्थिर था, बिल्कुल काम था। और उस वक्त ये एल्फ नाम की रिवर ट्विस्ट टर्न्स लेते हुए हिल को क्रॉस करती हुई, फिर गुफाओं को क्रॉस करती हुई, जंगलों को क्रॉस करती हुई, पेड़ों को क्रॉस करती हुई फाइनली ओशन में जाके ज्वाइन करी। फाइनली ओशन को जाकर उसने उससे मिक्स हो गई, मिंगल हो गई। Okay, and mid this tumult Kubla heard from far ancestral voices prophesying war. और जब कुबला दूर बैठा हुआ था तो उसको ये बहुत तेज़ आवाज़ आई कि कैसे अल्फा रिवर ने जाके मिक्स हो गई ओशन में और बहुत तेज़ आवाज़ आई। तो जब उसे ये बहुत तेज़ आवाज़ आई तो kubla khan को मानो ऐसा प्रतीत हुआ कि उसके जो एंसेस्ट्रल एंसेस्टर्स थे यानी जो उसके पूर्वज थे वो आवाज़ लगा रहे हैं और उससे कह रहे हैं कि कुबला कोई जंग छिड़ने वाली है और तुम जल्द से जल्द उस जंग की तैयारी कर लो। तो ये आवाज़ उसको ऐसा लगने लगा मेरे पूर्वज मुझे कुछ सिग्नल दे रहे हैं जंग के बारे में। Okay, the shadow of the dome of pleasure floated midway on the waves. तो अब क्या है, नीचे क्या है, एक ओशन, एक सी पूरा बह रहा है। तो जो ये डोम था, ये जो पूरा डूम यानी ये जो पूरा महल था, उसकी जो शैडो यानी जो उसकी परछाई थी, जो सिर्फ प्लेजर के लिए बनाई थी, सिर्फ मज़े से रहने के लिए बनाई थी kubla khan ने, तो ये जो महल का जो शैडो, जो परछाई है, वो नीचे पानी पर इसकी परछाई पड़ रही थी और ऐसा लग रहा था कि इन वेव्स, इन लहरों के साथ जो पूरा महल है वो भी पानी में क्या कर रहा है, फ्लोट कर रहा है, यानी कि तैर रहा है। Where was heard the mingled measure from the fountain and the caves. और वहाँ पर बैठकर जो kubla khan था वो क्या सुन सकता था, वो मिंगल्ड आवाज़ें यानी मिक्स्ड आवाज़ें सुन सकता था। किसकी? फाउंटेन की, जो धरती से इस तरीके से गीज़र निकला था और जब पत्थर टूटे थे उसकी आवाज़ सुन सकता था। और केव्स से जब अल्फा रिवर क्रॉस होके आती है कंफ्यूजिंग डायरेक्शन से, तो वो जो पूरी आवाज़ थी पानी की, वो सब की मिक्स आवाज़ें वो वहाँ बैठकर सुन सकता था। तो सोचिए कितना ब्यूटीफुल नज़ारा तो था ही था, साथ में कितनी मेलोडियस वॉइसेस, आवाज़ें भी वो वहाँ बैठकर पानी की आवाज़ें, नेचर की आवाज़ें सुन पा रहा था। It was a miracle of rare device. और ये जो पूरा नज़ारा था बहुत मिरेकल था, यानी कि ऐसा लग रहा था कोई चमत्कारी नज़ारा है जो कि बहुत रेयर है, बहुत ही रेयर, कम बार, इक्का दुक्का बार देखने को कभी ऐसा मिलता है। A sunny pleasure dome with caves of ice. तो इतना रेयर था ये और इतना चमत्कारी नज़ारा था कि वहाँ पे इतना ब्यूटीफुल सा डोम था और उसके आसपास क्या थी, केव्स थी, यानी बहुत सारी गुफाएं थी और बहुत सनी प्लेजर था, यानी वहाँ पर सन, सन भी आ रहा था बहुत ब्राइट, वहाँ पे सन की पूरी लाइट भी आ रही थी और आसपास जितनी केव्स यानी गुफाएं थी वो इतनी गहरी, उतनी डीप थी कि उसमें अंदर आइस यानी कि बर्फ़ जम गई थी। तो सोचिए जहाँ पर कंट्रास्टिंग चीज़ बता रहे हैं कि सन भी आ रहा है और बर्फ़ भी जमी हुई है गुफाओं में, तो सोचिए वो जगह कितनी मिराक्युलस यानी कितनी चमत्कारी होगी और नज़ारा कितना प्यारा होगा। A damsel with a dulce, uh, dulcimer, uh, dul, dulcimer in a vision once I saw. Dulcimer, sorry. फिर से रीड करते हैं। A damsel with a dulcimer in a vision once I saw. अब यहाँ पर जो हमारे पोएट हैं एस टी कॉलरिज, वो कह रहे हैं कि जब मैं सो रहा था तो मैंने अपने विजन में यानी अपने ड्रीम में, अपने सपने में देखा था कि एक डैमसेल भी थी। डैमसेल यानी कि एक यंग अनमैरिड गर्ल, यानी कि एक कुंवारी लड़की मैंने देखा और वो क्या बजा रही थी, वो किसके साथ घूम रही थी, डलसाइमर नाम के एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ थी। इस तरीके का डलसाइमर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, इसमें स्ट्रिंग्स होती हैं, आप इसको प्लग करके बजा सकते हो या फिर यहाँ पे एक हैंडल्ड हैमर्स होते हैं उसकी मदद से आप ऐसे बजा सकते हो। तो जो हमारे पोएट एस टी कॉलरिज है वो यहाँ पर कह रहे हैं कि जब मैंने अपना विजन देखा था, जब मैंने अपना सपना देखा था, तो मैंने उसमें एक यंग लड़की को देखा था जो कि डलसाइमर के साथ थी। It was an Abyssinian maid and on her dulcimer she played singing of Mount Abora. तो वो जो लड़की थी, वो जो मेड यानी वो जो लड़की थी वो अबासिनियन थी, यानी कि इथोपिया नाम की जगह से बिलोंग करती थी और वो अपना डलसाइमर जो थी वो बजा रही थी और साथ ही साथ गाना गा रही थी यानी सिंगिंग कर रही थी। किसके बारे में गाना गा रही थी? माउंट अबोरा के बारे में। तो माउंट अबोरा एक माउंटेन है जो इथोपिया में है, तो इसके बारे में वो गाना गा रही थी और साथ में डलसाइमर बजा रही थी। तो वो कहते हैं मैंने इस तरीके का भी एक विजन, इस तरीके का भी मैंने एक ड्रीम देखा था जब मैं सो रहा था।
Could I revive within me her symphony and song. Symphony क्या होता है? A long piece of music written for a large orchestra. जब आप बहुत लंबा सा म्यूजिक लिखते हो ऑर्केस्ट्रा में गाने के लिए, बजाने के लिए, that is symphony. तो पोएट कह रहे हैं कि काश मैं उस गाने को जो वो बजा रही थी, जो वो गा रही थी, जो वो इतना मेलोडियस, इतना मीठा गाना जो वो गा रही थी, काश मैं उसको रिवाइव कर पाऊँ, यानी वापस से रिक्रिएट कर पाऊँ, अपनी लाइफ में उसको ज़िंदा कर पाऊँ, क्योंकि वो इतना ब्यूटीफुल गा रही थी और बजा भी रही थी। To such a deep delight that would win me. और तब क्या होगा, अगर मैं इस गाने को रिक्रिएट कर दूं, फिर से ज़िंदा कर दूं, तो मुझे इससे बहुत गहरी डिलाइट यानी बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। ऐसा लगेगा कि कहीं ना कहीं उस गाने ने मुझे जीत लिया, मुझे इतना पसंद आया वो गाना, तो अगर ऐसा हो जाएगा तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी, पोएट कह रहे हैं। That with music loud and long I would build that dome in air. तो पोएट कहते हैं कि अगर मैं अपना डूम बनाऊं, अगर मैं अपना महल बनाऊंगा इस लड़की के, इस मेड के म्यूज़िक को यूज़ करके, तो मेरा म्यूज़िक कैसा होगा? मेरा म्यूज़िक बहुत लाउड होगा, बहुत तेज़ सुनाई देगा सबको और बहुत लॉन्ग होगा, यानी लंबे समय तक मेरा गाना चलेगा। और मैं अपना डूम बनाऊंगा कहाँ? एयर में। kubla khan ने तो बनाया था उस, उस जगह पे जहाँ पे बहुत पेड़ थे, जहाँ पर मतलब रिवर बह रही है, जहाँ पर बहुत वो गीज़र निकल रहा है, फाउंटेन निकल रहा है, लेकिन मैं अपना डूम कहाँ बनाऊंगा? एयर में, यानी कि हवा में। और वो कैसा डूम होगा? बहुत सनी डूम होगा। वहाँ पर भी क्या होगी? बहुत सनलाइट आएगी और वहाँ पर भी केव्स होंगी, लेकिन वो बर-, बर्फ से ढकी हुई केव्स होंगी, लेकिन ये सब कहाँ होगा? ये सब होगा एयर में, ये सब हवा में होगा। And all who heard should see them there. और वो सारे लोग जो मेरे इस गाने को सुनेंगे वो आसमान में उस वक्त मेरे इस डूम को देख रहे होंगे, जिसके इर्द गिर्द क्या होगा? इर्द गिर्द केव्स होंगी और जिसके अंदर पूरी बर्फ होगी। And all should cry, beware, beware, his flashing eyes, his floating hair. और सारे लोग कैसे क्राई करेंगे, यानी कैसे चिल्लाएंगे? बिवेयर, बच के रहो, बच के रहो, यानी इस आदमी से जिसका हवा में इतना डूम, इतना महल बना हुआ है, इससे बच के रहो। और उसकी आंखें देखो कितनी वाइल्ड हैं, उसके बाल देखो कैसे हवा में क्रेजी की तरह उड़ रहे हैं। We were circle round him thrice. वो लोग बोलेंगे दूर रहो इससे, अपनी आंखें बंद कर लो क्योंकि इसकी आंखें बहुत वाइल्ड हैं और इसके बाल बहुत खतरनाक तरीके से हवा में उड़ रहे हैं। और इसके इर्द गिर्द एक सर्कल बनाओ तीन बार, यानी अगर मान लो ये पोएट खड़े हैं अपने डूम के साथ, अपने डूम के साथ, तो इनके आसपास एक सर्कल बनाओ तीन बार, यानी एक बार बना दिया, इसी के ऊपर दूसरा, इसी के ऊपर तीसरा, तो ऐसा बना दो, तो जब लोग देखेंगे तो ऐसा बोलेंगे। And close your eyes with holy dread. Dread मतलब जब आप बहुत ज़्यादा अफ्रेड होते हो, डरे हुए होते हो किसी चीज़ से, तो वो लोग क्या बोलेंगे, अपनी आंखें बंद कर लो, मत देखो इसको। क्यों? क्योंकि अब हमें बहुत डर लग रहा है, तो उसे बिल्कुल मत देखो, अपनी आंखें बंद कर लो। For he on honey dew hath fed and drunk the milk of paradise. क्यों? क्योंकि इसने क्या फेड कर लिया है, इसने क्या खा लिया है, हनी ड्यू खा लिया है। हनी ड्यू क्या होता है? एक स्वीट स्टिकी सब्सटेंस होता है। ड्यू यानी ओस की बूंदें, लेकिन जब पत्तियों पे इस तरीके से चिपचिपा सा मीठा ओस जमी हुई रहती है तो उसे हम हनी ड्यू कहते हैं। हनी ड्यू यूजुअली भगवानों का खाना होता है। तो लोग क्या बोलेंगे पोएट को देख के कि दूर रहो इससे, क्यों? क्योंकि इसने हनी ड्यू खा लिया है, यानी भगवान का खाना खा लिया है, और इसने मिल्क ऑफ पैराडाइज पी लिया है, यानी कि हेवन का मिल्क, स्वर्ग का मिल्क इसने पी लिया है, तो इससे दूर रहो। अब क्यों कहेंगे दूर रहो? क्योंकि ये जो व्यक्ति है ये अब कोई नॉर्मल इंसान नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि इसने हनी ड्यू खा लिया है, मिल्क ऑफ पैराडाइज इसने पी लिया है, हेवन का मिल्क पिया है इसने, तो इससे दूर रहो। ये अब कोई मा-, मामूली व्यक्ति नहीं रहा, ये अब एक ऐसा व्यक्ति हो गया जिसके अंदर कोई दैवीय शक्तियाँ आ गई हैं। तो इससे आप दूर रहो, अपनी आंखें बंद कर लो, इसके आसपास सर्कल बना लो। क्यों? क्योंकि हमें उससे कहीं ना कहीं ड्रेड यानी कि डर लग रहा है। सो, और यहाँ पर एक वर्ड और आया है विच इज़ हैथ। तो हैथ क्या है? हैथ एक आर्केइक वर्ड है, यानी कि ओल्ड फैशन English वर्ड है। पुराने ज़माने में जिसे हम हैथ कहते थे उसे हम आज के ज़माने में हैव कहते हैं। तो ये जो हैथ है ये ओल्ड फैशन English वर्ड है, जिसको आज के ज़माने में हम हैव कहते हैं। So this was all about your poem. थोड़ी सी लेंथी पोएम थी, लेकिन ये बहुत ईजी एंड बहुत सिंपल पोएम थी, और इतना ही लिख पाए पोएट इस पोएम में, क्यों? क्योंकि इतना ही वो देख पाए अपनी विजन, अपने ड्रीम में, क्योंकि उसके बाद उनको किसी विजिटर ने इंटरप्ट कर दिया था, यानी कि डिस्टर्ब कर दिया था, तो वो अपने आगे का पोएम नहीं लिख पाए। तो जितना वो लिख, जित देख पाए अपनी विजन में, उतना उन्होंने हमको लिख कर दिया है। आई होप आपको पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी। Other than this, magnet brains ने आप लोगों के लिए ई बुक्स भी निकाली है। सो इफ़ यू वांट, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म लिंक गिवन है, just visit that form link and our team will get back to you. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।